कर्नाटक में गठबंधन सरकार की मुश्किलें कम नहीं हो रही। सोमवार को पार्टी के दो विधायकों द्वारा विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद राजनीति फिर से गरमा गई है। दोनों ही विधायकों ने अपना इस्तीफा स्पीकर के आर रमेश कुमार को सौंपा। पहले विधायक आनंद सिंह ने इस्तीफा दिया और उसके बाद शाम होते होते एक और विधायक रमेश जरकीहोली के इस्तीफा देने की खबरें आ गई। जब पार्टी विधायकों के इस्तीफे के बाद कांग्रेस विधायक दल के नेता सिद्धारमैया ने बेंगलुरु में अपने आवास पर विधायक दल की बैठक बुलाई है। सूत्रों के अनुसार सिद्धारमैया इस बैठक में विधायकों के इस्तीफे के बाद राज्य में बन रही स्थिति पर चर्चा की। उधर कर्नाटक बीजेपी के नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा ने कहा कि कांग्रेस विधायकों के इस्तीफे के बाद वो राज्य में बीजेपी की सरकार बनाने की संभावना तलाशेंगे। बता दें कि यह कोई पहला मौका नहीं है जब कर्नाटक में गठबंधन सरकार के सामने सभी को एकजुट रखते हुए साथ चलने की चुनौती सामने आई हो। इससे पहले भी कांग्रेस के विधायकों के बीजेपी के संपर्क में होने की बात सामने आई थी। उस दौरान कहा गया था कि कांग्रेस के कुछ विधायक पार्टी से नाराज हैं और बीजेपी के साथ जाना चाहते हैं। हालाँकि congress पार्टी ने इन तमाम अटकलों को गलत बताया था।